भारत लौटे पीएम मोदी जी सेवन शिखर सम्मेलन में शिरकत करने के बाद इटली के आपुलिया वहां गए थे, उसके बाद वापस इंडिया लौटे। जी सेवन शिखर सम्मेलन में वर्ल्ड लीडर से पीएम मोदी ने मुलाकात की। इमैनुएल मैक्रों, ऋषि सुनक, जेलेंस्की और पोप फ्रांसिस से मिले पीएम मोदी। जी सेवन शिखर सम्मेलन से इतर अपुलिया में फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुएल मैक्रों के साथ द्विपक्षीय बैठक हुई। दोनों ही नेताओं ने होराइजन दो हज़ार सैंतालीस रोडमैप पर चर्चा की। जी सेवन शिखर सम्मेलन के आउटरीच सत्र में पीएम मोदी ने पोप फ्रांसिस से मुलाकात की। पीएम ने ब्रिटिश प्रधानमंत्री ऋषि सुनक से भी बातचीत की। पोप फ्रांसिस ने पीएम मोदी की मुलाकात पर मुंबई के archbishop father Oswald cardinal Gracias ने जताई खुशी, कहा ऐसी बैठकें रिश्तों को मजबूत करने में मददगार होती हैं। दो दिवसीय दौरे पर काशी पहुंचे सीएम योगी ने अधिकारियों के साथ की बैठक। चुनाव जीतने के बाद पीएम मोदी के वाराणसी आगमन की तैयारियां तेज। सीएम योगी ने काल भैरव मंदिर और काशी विश्वनाथ मंदिर में की पूजा अर्चना। पीएम नरेंद्र मोदी के दौरे से पहले कार्यक्रम स्थल का निरीक्षण किया। अठारह जून को काशी आ रहे हैं पीएम मोदी। दिल्ली में पानी की समस्या को लेकर सड़कों पर उतरी कांग्रेस पार्टी। आज दो सौ अस्सी ब्लॉकों में कांग्रेस का मटका फोड़ प्रदर्शन। दिल्ली प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष देवेंद्र यादव का केजरीवाल सरकार पर करप्शन का आरोप, कहा दिल्ली जल बोर्ड में सत्रह हजार पांच सौ पिछहत्तर करोड़ का स्कैम हुआ, पूरा पैसा टैंकर माफिया की जेब में गया। कांग्रेस महिला मोर्चा के अध्यक्ष अलका लांबा ने कहा कि दिल्ली जल बोर्ड स्कैम की जांच हो, जेल से नहीं चलती सरकारें, सर्वदलीय बैठक बुलाकर समस्या का हल निकाले सरकार। दिल्ली में पानी के मुद्दे पर आप सरकार के खिलाफ कांग्रेस के प्रदर्शन पर बीजेपी ने उठाई सवाल, कहा कल तक हाथ में हाथ डाले एक साथ घूम रहे थे, आज झूठा विरोध कर रहे हैं। अपने बयान पर इंद्रेश कुमार का यू टर्न, कहा राहुल और केजरीवाल के लिए बयान था, उन्होंने कहा था मोदी सरकार सत्ता में वापस नहीं आएगी तो अहंकारी कौन हुआ। बीजेपी और आर एस एस के बीच संबंधों पर बोले इंद्रेश कुमार, कहा आर एस एस और बीजेपी के बीच मतभेद की बात करने वाले नासमझ हैं। आज आर एस एस प्रमुख मोहन भागवत और यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ की मुलाकात हो सकती है। यूपी में बीजेपी को मिली हार के बाद काफी अहम मानी जा रही है दोनों की मीटिंग। सूत्रों के मुताबिक इकतीस अगस्त से दो सितंबर के बीच संघ ने बुलाई समन्वय बैठक। केरल में होगी मीटिंग। बीजेपी आर एस एस के सभी संगठनों के पदाधिकारी इसमें शामिल होंगे। जल्द कैबिनेट में रखी जाएगी एक राष्ट्र एक चुनाव पर कोविंद समिति की रिपोर्ट। कानून मंत्रालय विधायी विभाग के सौ दिन के एजेंडे में शामिल। राजस्थान की भजन लाल सरकार ने अपने चुनावी संकल्प पत्र का एक और वादा पूरा किया। शिक्षक भर्ती में महिलाओं को तीस से बढ़ाकर पचास फीसदी आरक्षण देने की घोषणा की।
केंद्रीय मंत्री बनने के बाद जे डी यू सांसद ललन सिंह का तेजस्वी यादव के झुंझुना थमाने वाले बयान पर पलटवार, कहा जो विभाग मिला है उससे मैं संतुष्ट हूं। महाराष्ट्र के बुल्ढाना से पहली बार मंत्री बने प्रतापराव जाधव का कार्यक्रम में स्वागत किया गया। अपने वजन के बराबर किताबों की तौल के लिए तराजू पर बैठते ही धड़ाम होकर गिरे मंत्री। पंचमहल में गिरफ्तार आरोपियों के पास मिली तीस परीक्षार्थियों की सूची, ढाई करोड़ के चेक और आठ ब्लैंक चेक बरामद किए गए।